अपसे कुछ दिन बाद ही 15 अगस्त आने वाला है। इस बार देश अपना पचतरवा स्वतंत्रता दिवस्त मनाने जा रहा है। ये महत्वपूर्ण पड़ाव हमारे लिए गवरव का तो हही ये नए संकल्पों नए लक्षों का भी एक बहुत बड़ा आउसर है। इस अउसर पर हमें ये ताय करना है कि आने वाले 25 वर्सों में हम भारत को कहां देखना चाहते हैं। देश जब आजादी के सो वर्स पुरा करेगा दो हजार से तारीज में 2047 में तब भारत के स्थित्री क्या होगी। ये ताय करने में हमारी खेती, हमारे गाउं, हमारे किसानों की बहुत बड़ी भूमिका है। ये समय भारत की क्रशी को एक ऐसी दिशा देने का है, जो नई चुनोतियों का सामना कर सके और नई अवसरों का भरपुर लाब उठा सके। भाई और भेनों, इस दोर में बहुत तेजी से हो रहें बड़लावों कोई, हम सभी साक्षी हैं। चाहे मौसम और प्रकृति से जड़े बड़लाव हो, खानपान से जड़े बड़लाव हो, या फिर महामारी के काराण पूरी दुनिया में हो रहे बड़लाव हो। हमने बीते डेड़ वर्ष में कोरोना महामारी के दौरान इसको अनुभव भी किया है। इस कालखंड में देश में ही खान पान की आदतों को लेकर बहुत जागरुकता आई है। मोटे अनाज की सबजियों और फलों की मसालों की औरगेनिक उत्पादों की डिमान अब तेजी से बढ़ रही है। इसलिए भारतिय क्रशी उसको भी अब इसी बदलती आवश्चताओं और बदलती मां के हिसाब से बदलना ही है। और मुझे हमेशा से विश्वास है कि हमारे देश के किसाम इन बदलाओं को जुरूर आत्मसात करेंगे।